ब्रेक आप देख रहे हैं प्रोग्राम Decode The Quotes. अपने तीसरे और आखिरी कोट की ओर रुख करेंगे, रूस की बात करेंगे। रूस ने black sea अनाज निर्यात सौदे में अपनी भागीदारी को समाप्त करने का निर्णय लिया है। इस बारे में क्रेमलिन के प्रवक्ता दिमित्री पेस्कोव ने कहा कि मॉस्को से संबंधित समझौते का हिस्सा पूरा नहीं होने के कारण यह कदम उठाया गया है। दरअसल काला सागर समझौता अब प्रभावी नहीं है, यानी कि इसे बंद कर दिया गया है। रूसी राष्ट्रपति ने इसकी समय सीमा 17 जुलाई बताई थी। 17 जुलाई को इस निर्यात सौदे में रूस ने अपनी भागीदारी को समाप्त करने का निर्णय लिया। दरअसल रूस और यूक्रेन के बेल्ट में पूरी दुनिया का 25% अनाज प्रोडक्शन होता है। यदि समझौते से रूस पीछे हटा, जो कि हट चुका है, तो पूरी दुनिया और खासकर अफ्रीका और खाड़ी देशों में अनाज का एक बड़ा संकट खड़ा हो जाएगा। हालांकि संकट किस तरीके का आएगा वो हम आगे समझने की कोशिश करेंगे, लेकिन क्योंकि इस फैसले के बाद कुछ अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कई रिएक्शंस देखने को मिले हैं, बी इट पश्चिमी देश के कई बड़े लीडर्स के साथ साथ यूक्रेन ने भी इसको लेकर अपनी प्रतिक्रिया दिखाई है। इस पूरे कोड को रशिया के संदर्भ में समझने की तो जरूरत है, लेकिन उससे पहले हम यूक्रेन और रूस दोनों के संदर्भ में इस पूरे के पूरे कहें फैसले को समझने की कोशिश करेंगे, क्योंकि यूक्रेन और रूस दोनों गेहूं, जौ, वनस्पति तेल और अन्य फूड प्रोडक्ट्स के प्रमुख आपूर्तिकर्ता हैं, एक्सपोर्टर्स हैं, जिन पर अफ्रीका, मध्य पूर्व और एशिया के कुछ देश डिपेंडेंट हैं, आप कह सकते हैं फुली डिपेंडेंट हैं। रूस और यूक्रेन जंग के बीच दोनों देशों ने जुलाई 2022 में इस्तांबुल में तुर्की और संयुक्त राष्ट्र के साथ काला सागर अनाज पहल पर अलग से हस्ताक्षर किए, जो काला सागर बंदरगाहों से यूक्रेनी अनाज और अन्य कृषि उत्पादों के निर्यात की अनुमति देता है। ये पहल जो थी वो शुरुआत में 120 दिनों के लिए प्रभावी थी। नवंबर 2022 के मध्य में इसे 120 दिनों के लिए 18 मार्च 2023 तक बढ़ा दिया गया और उस टाइम रूस केवल 60 दिनों के लिए सौदे को बढ़ाने पर सहमत हुआ। रूस 17 मई को इस समझौते को अगले 60 दिनों के लिए बढ़ाने पर सहमत हुआ था। एक समानांतर समझौते के रूप में रूस और यूएन ने रूसी खाद्य और उर्वरक निर्यात की सुविधा पर एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया। हालांकि सौदे के इस हिस्से पर बहुत कम प्रगति हुई, जिससे रूस में असंतोष पैदा हुआ और आखिरकार समाप्ति की घोषणा कर दी गई है। अब सवाल देखिए ये है कि रूस के समझौते से बाहर होने का असर क्या होगा।
रूस ukraine के बीच इस अनाज समझौते से वैश्विक बाजार में गेहूं की कीमतों को 20 फीसद तक कम रखने में मदद मिली है। समझौते से रूस के निकल जाने का असर पूरी दुनिया पर होने वाला है और इस खबर के बाहर आने के तुरंत बाद वैश्विक बाजार में गेहूं की कीमत में साढ़े तीन फीसद से अधिक का उछाल देखा गया। दुनिया के सबसे बड़े अनाज उत्पादक ukraine ने समझौते के तहत पिछले साल 3.2 करोड़ मीट्रिक टन से अधिक मक्का, गेहूं, अन्य अनाजों का निर्यात किया। समझौता खत्म होने से पहले ukraine से आखिरी जहाज रविवार को काला सागर के जरिए निकला और रूस ukraine दुनिया के दो बड़े कृषि उत्पादक हैं जो भारी मात्रा में गेहूं, जौ, मक्का, सरसों, सरसों का तेल, सूरजमुखी के बीज और सूरजमुखी तेल का उत्पादन और निर्यात करते हैं। तो उर्वरक बाजार में भी रूस का कहीं ना कहीं दबदबा है और रूस के अनाज समझौते से बाहर होने के बाद ukraine को अनाज के निर्यात में अब दिक्कतें तो आएंगी। तो माना जा रहा है कि समझौते से बाहर आना रूस की कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ी रणनीति का हिस्सा है, क्योंकि वो अपने ऊपर लगे सभी इम्पोजिशन से इम्पोजिशन से राहत पाना चाहता है। मिलेंगी नहीं मिलेंगी देखना होगा। ये वो तमाम कोट्स जिनको आज Decode The Quotes में हमने जगह दी है। इसी के साथ Decode The Quotes में आप सभी से इजाजत लेंगे। Jus Hindi के बाकी प्रोग्राम्स के लिए stay tuned with Jus Hindi. नमस्कार।